नमस्कार, Zee News पर आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं हूं पूर्णिमा मिश्रा। दोपहर के 12 बजने वाले हैं। 12 बजे के bulletin की शुरुआत हम करने जा रहे हैं न्यूज 50 के साथ और उसके बाद आज की चुनावी डिटेल्स भी। महाराष्ट्र की 10 महानगर पालिका के लिए वोटों की गिनती जारी। बीजेपी 4, शिवसेना 4 महानगर पालिकाओं में आगे। सोलापुर, नागपुर, अमरावती, पुणे और अकोला में बीजेपी नंबर 1। पुणे में बीजेपी ने बनाई बढ़त, दूसरे नंबर पर शिवसेना, तीसरे पर कांग्रेस आगे। मुंबई में शिवसेना ने बनाई बढ़त, 68 सीटों पर चल रही है आगे बीजेपी, 38, कांग्रेस 11 सीटों पर आगे। अमरावती, पिंपरी में बीजेपी से जीती एक एक सीट। अमरावती से रीता पंडोले और पिंपरी से रवि लाड़गे निर्विरोध जीते। शिवसेना नेता मनीषा कायंदे का दावा, इस बार शिवसेना को सबसे ज्यादा सीटें मिलेंगी। शिवसेना नेता मनोहर जोशी ने साफ किया, उद्धव और राज नहीं आएंगे साथ। मुंबई में पिछले 25 सालों से सबसे ज्यादा वोटिंग हुई, दूसरे निगमों में भी मतदान ज्यादा हुआ। यूपी में चौथे चरण की 53 सीटों पर वोटिंग जारी। सुबह 10 बजे तक 12 से 15% तक मतदान हुआ। यूपी बीजेपी अध्यक्ष केशव प्रसाद मौर्य ने इलाहाबाद में वोट डाला, बीजेपी की सरकार बनने का दावा किया। बीजेपी नेता सिद्धार्थनाथ ने अपने परिवार के साथ वोट डाला। सिद्धार्थनाथ इलाहाबाद पश्चिमी सीट से चुनाव लड़ रहे हैं। आदित्य सिंह ने भी वोटिंग की। रायबरेली सदर सीट से गठबंधन की उम्मीदवार हैं। चौथे चरण के 12 जिलों में फिलहाल सबसे ज्यादा 24 सीटें समाजवादी पार्टी के पास। इस बार सीट बचाने की चुनौती। यूपी के झांसी में दिव्यांग ने किया मतदान, कहा प्रदेश के विकास के लिए वोटिंग की। महोबा के मतदाताओं में भारी उत्साह, विदाई से पहले दुल्हन ने वोटिंग की। झांसी में बड़ी संख्या में वोट देने के लिए महिलाएं पहुंची। इलाके में पानी बिजली की समस्या को आधार बनाकर मतदान। प्रतापगढ़ के रामपुर में मुस्लिम महिलाओं में जबरदस्त उत्साह, लंबी लंबी कतारें देखने को मिली। इलाहाबाद के लाल बिहारा मतदान केंद्र पर सबसे ज्यादा जुड़वा मतदाता। वोटिंग के दौरान मतदान कर्मचारियों को भी कंफ्यूजन हुआ। आज कई दिग्गजों के क्षेत्र में वोटिंग। सोनिया गांधी के संसदीय क्षेत्र रायबरेली की 10 विधानसभा सीटों पर वोटिंग चल रही है। बांदा में बीएसपी नेता नसीमुद्दीन सिद्दीकी के बेटों ने उड़ाई आचार संहिता की धज्जियां, मतदान केंद्र के अंदर फोटोग्राफी की। चौथे चरण के चुनाव में प्रतापगढ़ में बीएसपी और बीजेपी समर्थकों में मारपीट हुई। कुछ जगह ईवीएम खराब तो कहीं पर वोटिंग का बहिष्कार भी हुआ। वोट डालिए, सेल्फी लीजिए और हमें #UPVoteMahaResults पर ट्वीट कीजिए। यूपी के बहराइच में आमने सामने होंगे आज पीएम मोदी और बीएसपी अध्यक्ष मायावती, अपने अपने प्रत्याशियों के लिए वोट मांगेंगे। पांचवें चरण के लिए अखिलेश यादव का तूफानी प्रचार, बलरामपुर, गोंडा, फैजाबाद में 7 रैलियां। आज प्रियंका गांधी के साथ राहुल करेंगे चुनाव प्रचार, अमेठी में 3 रैलियां। यूपी चुनाव पर अमित शाह से तीखे सवाल शाम 7:55 पर।
यूपी के महोबा में चुनाव से पहले हिंसा, समाजवादी पार्टी उम्मीदवार के बेटे पर जानलेवा हमला, बीएसपी उम्मीदवार के बेटे पर फायरिंग का आरोप। जम्मू कश्मीर के शोपियां में सेना के गश्ती दल पर आतंकी हमला, 3 जवान शहीद, 3 जवान घायल। सर्च ऑपरेशन के बाद लौट रही सेना पर हमला हुआ, आतंकियों की गोली से एक महिला की मौत। दिल्ली यूनिवर्सिटी के रामजस कॉलेज की सुरक्षा बढ़ाई गई, देश विरोधी नारे लगने के बाद प्रशासन का फैसला। दिल्ली के रामजस कॉलेज में हुए हंगामे पर एफआईआर दर्ज हुई। कल एबीवीपी और आयसा के कार्यकर्ताओं में झड़प हुई थी। रामजस में देश विरोधी नारे पर दिल्ली बीजेपी अध्यक्ष मनोज तिवारी ने कहा, डीयू को जेएनयू बनाना चाहते हैं आयसा वाले। बिहार विधानसभा का बजट सत्र आज से, बीजेपी उठाएगी सेक्स स्कैंडल का मुद्दा, लालू ने कहा सभी विधायक मौजूद रहे। बिहार के सीएम नीतीश कुमार के फैसले पर केंद्रीय मंत्री उपेंद्र कुशवाहा का तंज, कहा सरकारी कर्मचारियों को कहां कहां शराब पीने से रोकेंगे। यौन उत्पीड़न के आरोप में फंसे बिहार कांग्रेस के नेता ब्रजेश पांडे अब भी फरार, पॉक्सो के तहत केस दर्ज है। इनेलो का ऐलान, आज खोदेंगे एसवाईएल नहर। शंभू बॉर्डर पर धारा 144 लागू हुई, बॉर्डर पर अर्धसैनिक बलों की कई कंपनियां और पुलिस बल तैनात। पटियाला रेंज के डीआईजी आशीष चौधरी का बयान, किसी भी हालत में इनेलो कार्यकर्ताओं को नहीं पार करने दिया जाएगा बॉर्डर। कानपुर के हालत अस्पताल में महिला मरीज को नहीं मिला स्ट्रेचर, पति पत्नी को पीठ पर लाद कर घूमता रहा एक वार्ड से दूसरे वार्ड तक। बेंगलुरु की झील में आग पर एनजीटी सख्त हुई, कर्नाटक सरकार को नोटिस देकर जवाब मांगा है। देश की लचर टेलीकॉम सेवा से नाखुश प्रधानमंत्री, कंपनियों से कहा खराब सेवा की शिकायतों को जल्द से जल्द दूर किया जाए। लगातार रेल हादसों के बाद पीएमओ ने रेल मंत्रालय को आगाह किया, इलेक्ट्रिफिकेशन मरम्मत के काम में तेजी लाई जाए। सतलुज यमुना लिंक नहर पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला, हर हालत में नहर बने, पानी कहां से आएगा इस पर फैसला बाद में होगा। झारखंड के धनबाद में फल व्यापारी से 3 लाख की लूट की गई, बैंक के काउंटर से बैग लेकर चोर फरार हुआ। मध्य प्रदेश के दमोह में डॉक्टर की हड़ताल, मारपीट करने के लिए आरोपियों की गिरफ्तारी की मांग। मध्य प्रदेश विधानसभा के बजट सत्र का आज तीसरा दिन, आईएसआई जासूसी, अवैध माइनिंग और कुपोषण को लेकर विपक्ष का हंगामा। यमुना एक्सप्रेसवे के जेवर टोल से गायब सीए के छात्र शुभम का अब तक कोई सुराग नहीं, 18 फरवरी को दिल्ली में हाथरस के लिए निकला था। यूपी के ग्रेटर नोएडा में 2 साल की बच्ची के साथ दुराचार के बाद हत्या, आरोपी युवक हुआ गिरफ्तार। छतरपुर में स्कूल प्रबंधन की गुंडागर्दी, स्कूल फीस जमा न करने पर बच्चे को 2 घंटे तक कमरे में बंद रखा, अभिभावकों का हंगामा। विजय माल्या ने एक इंटरव्यू में कहा, मैं भारत में पॉलिटिकल फुटबॉल बन गया हूं। माल्या ने कहा, सीबीआई ने सरकारी दबाव में सिविल केस को क्रिमिनल केस में बदला, आरोपों का कानूनी जवाब दे रहा।